कंटेनर में नशे की तसकरी, रीवा के मनगमा में 25 लाख रुपई की 11,520 शिशी नशीली कफ सिरफ जब्त, साथ आरोटी गिरफतार रीवा जिले की मनगमा पुलिस ने शनिवार की सुबा कंटेनर से नशे की तसकरी करने वाली गैंग का परदा फाश कर दिया है बताया गया कि पहली दबिश मुखबीर की सुचना पर मनगमा के कुईया नहर के पास दी गई वहाँ नशीली कफ सिरफ की खेब कंटेनर से उतार कर ट्रेक्टर ट्रॉली में लोड हो रही थी तभी आईजी द्वारा गठित पुलिस की विशेस टीम ने घेरा बंदी कर छे बदमाशों को पकड़ लिया है मौके से एक कंटेनर एक ट्रेक्टर और एक बोलेरो 64 पेटी से 7680 शीशी नशीली कब सिरफ निकली है इसी तरह दूसरी दबिश मनगमा शेतर के मनिकवार चौकी अंतरगर तमहा गाउं में की गई है दावा है कि मुख्य तसकर फरार हो गया ऐसे में पतनी को आरोपी बनाये गया है घर के अंदर से 32 कार्टून से 3840 शीशी को रेक्स निकली है दोनों कारेवाई में 25 लाख की 11,520 शीशी कब सिरफ जब्ध हुई है प्रयाग राज से आ रही थी खेप 7 अक्टूबर की सुबा मुखबीर ने अधिकारियों को सूचना दी कहा कि प्रयाग राज से कंटेनर क्रमांक MH-04-KU-425-00 में कफ सिरफ आ रही है या खेप मनगवा शेतर में उतरेगी तुरंत अफसरों ने लोकल पुलिस को दूर रखते हुए सिर्म और SDOP उमेश प्रजापती को भेजा साइबर सेल की मदद से मौके पर टीम पहुँची तो इनपुट सही निकला देखा कि मनगवा की कुईया नहर के पास से नशीली कफ सिरफ से लोड कंटेनर क्रमांक MH-04-KU-425-00 से उतार कर ट्रेक्टर क्रमांक MP-17-BB-58-28 में लोड हो रही है वहीं बोलेरो क्रमांक MP-65-BB-03-101 में तसकर बैठे हैं पुलिस ने घेरा बंदी कर 7680 शीशी कब सिरफ जब्द की है इसके बाद तीनो वाहनवा कोरेक्स को बरामत कर मनगवा थाने लाया गया यहाँ पुलिस ने NDPS Act के तहत कारिवाई की है पती फरार, पतनी गिरफतार घर में छिपार रखे थे कोरेक्स सिर्मौर SDOP उमेश प्रजापती ने खुलासा करते हुए बताया कि 7 अक्टूबर को दूसरी खबर आई सूचना करता ने कहा कि मनिकवार चौकी के तमहा गाउनिवासी संतोष सिंग उर्फ संजु सिंग के घर में भारी मात्रा में नशीली कफ सिरप रखी हुई है मनगवा पुलिस ने साइबर सेल की मदद से सम्बंधित अस्थान में दबिश दी पर पुलिस की घेरा बंदी देख आरोपी संतोष उर्फ संजु फरार हो गया ऐसे में आरोपी के घर की तलाशी ली गई तब एक कमरे में 32 कार्टून मिले हैं पुलिस के काउंटिंग में 3840 शीशी बरामद हुई है जांच में पता चला कि नशे के कारोबार में आरोपी की पतनी प्रिया सिंग पती संतोष 36 वर्ष निमासी तमहा लिप्थ है वपती की गैर मौजूदगी में चोरी छिपे नशा बेचती थी तब मनिकवार पुलिस ने महिला को गरफतार किया है कोरिक्स की जबती बनाते हुए NDPS एक्ट के तहद कारेवाही की है दोनों कारेवाही में 11,520 शीशी कप सिरप कीमत 25 लाख रुपए वह एक कंटेनर एक ट्रैक्टर एक बुलेरो कुल तीन वाहनों की कीमत 75 लाख रुपए आखी गई है इस दबिश में एक दर्जन अधिकानियों की मुख्य भूमिका रही है तरह कोईलेट कर रहाता है जिसके आदाहा पर कल पर बहुती विश्वस्त जानकारी मेली थी और यसका अदाहा पर पुरी टीम मना के पुरी अकारवाई के गई है पहली कारवाई यह हुई थी कि यह प्रदाच रहा कि कंटेनर में प्रयाग्राज साइट से का गाड़ी आ गई है और जिसमें ब्यूट्य प्रोडस के काटन की वीच में कोरेक्स का भी वह रखे हुए है और वहां से फिल ट्रैक्टर में सप्लाई होगी और उसके बलेरों में जो भी है लोग उनके द्वारा भी इना माल लिया जा रहा है तो जिसके आधार प्रोड़ी मना की जब रेट किया गया है तो यहां पर हमको च्छे आरोपी मिले और करीप चौसट प्रेटी के वरट्स और जो कंटेनर है जो ट्रैक्टर है और एक बलेर वहां से जब्सक्री और मिलें कि एक संजोर सिंग के घर पर को एक पुत्री हुए है जहां से फिर जब रेट मारी गई वहां पर तो वहां से अंको 32 पेटी कोरेक्स मिला है तो इस पकार कुल 25 लाग का सीरप है जो नश्य के सांबत लेती और बाकी जो मशूर का है तो मिलागी करीब एक करूम प जो नामजद है बाकी प्यार लिया जाएगा जिनके आफशकता है और उसके अधार पर उनके पुस्ताश की जाएगी और जो भी इस पूरी चेन में इन्वल्ड हुए उनके क्लाब करवाई कि जाएगी तो उसके अधार पर चिनित क्या जाला लोगों को और जैसे लोग चि को भी इसमें संब्लिक करके उनके क्लाव इसमें आरूपी बनाके उनको भी ग्रफ्ता करके आगे कार्वाई कि एक अपील है मेरी सभी आपने रीवाज लेकिन आगे को खासकर यूवाबर किसे इस प्रकार के नशे से बचें चाहे वो यह सिरप कर नशे हो चाहे वो टैबल आपका जीवन इसके पर dependant हो जाता है और जिसके वाज़से आपका पुरा भौष अंदिकार मी हो जाता है आपके माता-पिता जो आपको मेहनत करके पूआ पालन किया है और जो आपके सपने ती नशे की लाइक करें शेयर करें और हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें